तो हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एस एम आई आई पे। और दोस्तों, इस चैनल में हम आपके लिए लेटेस्ट investment ideas भी लेके आते हैं और आपको स्टॉक्स में निवेश की राय भी देते हैं। दोस्तों, इस चैनल में हम यही राय देते हैं कि यदि आप किसी भी स्टॉक में निवेश करना चाहते हो तो उसके fundamentals एंड valuations के बेसिस पे ही करें, आंख बंद करके किसी भी निवेश नहीं करना चाहिए। आज हम बात कर लेते हैं दोस्तों Avance टेक्नोलॉजी के स्टॉक की, जिसमें कि पिछले कुछ दिनों से कंटिन्यूसली एक ब्यूलिश मोमेंटम जो है वो बनता दिखाई दे रहा है। ये स्टॉक कंटिन्यूसली अपर सर्किट पे अपर सर्किट में लॉक हुआ दिखाई दे रहा है। पहले ये स्टॉकsplit हो चुका है, अब इस स्टॉक में जो है वो अपर सर्किट लगते दिखाई दे रहे हैं। तो आइए इसके फंडामेंटल वैल्यूएशन देख लेते हैं। फाइनेंशियल रिपोर्ट हम आपके साथ शेयर कर चुके हैं। कंपनी के फाइनेंशियल जो थे वो अच्छे ही रहे थे। कंपनी के फाइनेंशियल अच्छे रहने के बाद इस स्टॉक में बड़ी तेज़ी जो है वो आ गई थी। कंपनी की टोटल इनकम में और कंपनी के पैट में बहुत ही शानदार ग्रोथ आई है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। कंपनी एक आईटी सेक्टर की कंपनी है। तो आइए इसके की मीट्रिक्स देख लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हो, पहले इस स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लो। वन डे में ये स्टॉक 1.75% के अपर सर्किट में लॉक हो गया है। वन मंथ में 44% की रैली है, थ्री मंथ में 85% की रैली इसके चार्ट में दिख रही है। जबकि फाइव इयर्स में देखोगे 2900% से भी ज़्यादा रिटर्न्स यहाँ पे देखने को मिल गए हैं। यदि इस स्टॉक के की मीट्रिक्स देखें तो अब इसकी जो पीई मल्टीपल्स है 129 के राउंड है, मतलब 100 से ऊपर इसके पीई मल्टीपल चले गए हैं। तो ये एक ज़रूर कंसर्न वाली बात है क्योंकि वैल्यूएशन हाई हो चुकी है। दोस्तों जनरली 100 से ऊपर जो पीई मल्टीपल्स हैं वो कभी भी सस्टेनेबल नहीं होते हैं, क्योंकि जैसे जैसे ये स्टॉक अपर सर्किट में लॉक हो रहा है तो इसकी वैल्यूएशन भी बढ़ रही है। तो इसलिए आपको थोड़ा शॉर्ट टर्म में अलर्ट ही रहना है, क्योंकि अभी तो ये स्टॉक जैसे अपर सर्किट में चल रहा है तो आपको मिलेगा भी नहीं। कल को आप सेल करना चाहोगे तो फिर सेल नहीं होगा, क्योंकि फिर इसमें लोअर सर्किट लग जाएंगे, तो शॉर्ट टर्म में थोड़ी दिक्कतें रह सकती हैं। हाँ, कोई डिप मिल जाता है तो फिर ज़रूर इस स्टॉक में आप निवेश के लिए सोच सकते हो। कंपनी का मार्केट कैप 114 करोड़ हो चुका है और इसके मार्केट कैप के अकॉर्डिंगली इसका जो रैंक है कैटेगरी वाइज रैंक 97 है और इसकी प्राइस टू बुक रेशियो जरूर सही है। स्टॉक जो है अपनी बुक वैल्यू से भी नीचे ट्रेड कर रहा है, ये भी एक कारण हो सकता है कि इस स्टॉक में तेज़ी है, अपर सर्किट है। और प्राइस टू बुक रेशियो जो है वो बहुत ही कम है, 0.25 की है। फेस वैल्यू शेयर की फाइव रुपीज़ चल रही है और 52 वीक हाई इसका आज का ही है 0.58। इसकी जो आज की प्राइस है ये 52 वीक हाई लेवल पे स्टॉक चला गया है। 52 वीक लो देखें तो 0.03 का है और मार्केट कैप के अकॉर्डिंग पर सेल्स का डाटा 0.73 का है। और बुक वैल्यू देखो यहाँ पे 9 के राउंड है, मतलब ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है ये जो स्टॉक है, क्योंकि दोस्तों किसी भी स्टॉक की जो बुक वैल्यू है कुछ पैरामीटर्स के अकॉर्डिंगली कैलकुलेट की जाती है, कुछ इसका जो FUNDAMENTALS हैं उनको कंसिडर करके, फिर डेप्ट कंडीशन, एसेट क्वालिटी को देख के। तो आप देख सकते हो ये सबसे बड़ा इसका प्लस पॉइंट है कि स्टॉक जो है अपनी बुक वैल्यू से बहुत ही नीचे है, बहुत ही नीचे है। बुक वैल्यू पर शेयर की 9.76 होनी चाहिए, लेकिन जबकि ये स्टॉक 0.58 के रुपीज़ की प्राइस पे है, बहुत ही कम है। ये कारण है कि इस स्टॉक में एक बुलिश मोमेंटम है। तो दोस्तों सर्किट में चलने वाला स्टॉक है, तो इसलिए थोड़ा आप शॉर्ट टर्म में अलर्ट ही रहें। हाँ, लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करना है, कोई भी डिप मिलता है तो आप इस स्टॉक पे ज़रूर फोकस करें। और देख सकते हो ईयर टिल डेट में ही 1300% के रिटर्न्स बन चुके हैं। जो भी निवेशक अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं वो अपना प्रॉफिट जरूर बुक करना चाहेंगे, इसलिए जो नए निवेशक हैं वो किसी भी इमोशन के बीच में आके इस स्टॉक में निवेश ना करें, यही हमारी आपको राय है। हाँ, लॉन्ग टर्म में निवेश करना है तो पहले भी हमने आपको बोला था, जब ये स्टॉक जो था वो नीचे चला गया था उस टाइम हमने आपको निवेश की राय दी थी। सो thanks again दोस्तों, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दें।